नमस्कार दोस्तों, Stock Market Hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने एक क्वालिटी स्मॉल कैप कंपनी को कवर किया है। दोस्तों जैसा कि आप सभी को भली भांति ज्ञात है कि large cap stocks एक समय में अपने Stock market की जर्नी में कभी स्मॉल कैप कंपनी भी हुआ करती थी और आज इनमें इतनी ग्रोथ ऑलरेडी हो चुकी है कि आप इन कंपनियों से बहुत ज़्यादा की रिटर्न एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। जी हाँ फ्रेंड्स, मैक्स टू मैक्स 25 से 30% की रिटर्न लार्ज कैप कंपनियां देती हैं और तो ऐसे में आपको 100%, 200% या 1000 गुना की रिटर्न की एक्सपेक्टेशन है तो, तो ऐसे में कहीं ना कहीं आपको मिड कैप या स्मॉल कैप की कंपनियों में निवेश करना होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, इन कंपनियों में काफ़ी ग्रोथ पोटेंशियल अभी बाकी होती है। जी हाँ दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम एक स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाली स्मॉल कैप कंपनी को कवर करने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये कंपनी हाल ही में लिस्ट हुई है, इसको अभी 5 साल भी मार्केट में नहीं हुआ है। दोस्तों Stock market में निवेश करना जोखिम से भरा हो सकता है। किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले आप अपनी खुद की भी एनालिसिस ज़रूर करें और Stock market में इन्वेस्टमेंट के लिए आप किसी भी तरह का लोन ना लें ताकि आपको भविष्य में परेशानी का सामना न करना पड़े। तो चलिए दोस्तों, स्टॉक के बारे में जानते हैं, उनके बिजनेस और फंडामेंटल्स की आगे हम बात करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो Stock Market Hindi में इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसी तरह की क्वालिटी कंटेंट हम अपने वीडियो में लाते हैं जो कि फंडामेंटली स्ट्रांग और साउंड क्वालिटी की कंपनियां हम मोस्टली कवर करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस स्टॉक का नाम है kpit Technologies Limited. दोस्तों यह कंपनी एक ग्लोबल टेक्नोलॉजी कंपनी है जो सॉफ्टवेयर सोल्यूशन प्रोवाइड करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, कई तरह की सॉफ्टवेयर सोल्यूशन कंपनियां प्रोवाइड करती है जिनमें autonomous driving and autonomous driving assistant system, electric conventional power train, connected vehicle, AUTOSAR, vehicle engineering and उसकी डिजाइनिंग की भी सर्विसेज कंपनी प्रोवाइड करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो A D A S and A D development जो भी ग्लोबल व्हीकल मैन्युफैक्चरर हैं उनके साथ ये कंपनियां टाई अप करती हैं और उनको software integrated as a as a software integrated partner कंपनियां उनके साथ जुड़ के काम करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देखेंगे तो इनकी सारी बिजनेस की डिटेल आपको ए टू जेड मिल जाएगी, जिससे आपको काफ़ी अंडरस्टैंडिंग होएगी इनके बिजनेस के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी की रेवेन्यू की बात की जाए तो कंपनी इन सारे सेक्टर से ऑटोनोमस ड्राइविंग एंड एडीएस से 23% की रेवेन्यू जनरेट करती है, electric and conventional power train से 34% की, कॉमर्शियल कनेक्टेड व्हीकल से 13% की एंड अदर सेगमेंट से 30% की। ग्लोबली कंपनी का प्रेजेंस काफ़ी अच्छा है। देखा जाए तो इनके जो डेवलपमेंट सेंटर्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में अवेलेबल हैं, like Europe, USA, Japan, China, Thailand and India में भी।
जियोग्राफिकली कंपनी का रेवेन्यू ब्रेकअप देखा जाए तो कंपनी को जो रेवेन्यू जनरेट होती है उसमें से 41% की रेवेन्यू यूएसए से होती है, आफ्टर दैट यूरोप से 39% and rest of the world से 20%। एज ऑन कंपनी के बिजनेस सेगमेंट से देखा जाए, पैसेंजर व्हीकल से कंपनी को 75% की रेवेन्यू होती है, कॉमर्शियल व्हीकल से 23% एंड अदर से 2% की। दोस्तों आप कंपनी के फंडामेंटल्स को भी देख लेते हैं। देख सकते हैं friends, quarter on quarter company का परफॉर्मेंस किस तरह से अच्छे खासे अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करता जा रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं 517 करोड़ की दिसंबर 2020 में इनकी रेवेन्यू होती थी और वो हो चुकी है 622 करोड़ की दिसंबर 2021 में। तो देख सकते हैं कितनी शानदार तरीके से कंपनी अपने रेवेन्यू को बढ़ाते जा रही है। एंड वहीं ईयरली देखा जाए तो ईयरली रेवेन्यू आप देख सकते हैं 2018 में जीरो करोड़ जीरो का रेवेन्यू होता था और एट प्रेजेंट 2036 करोड़ तक की इनकी रेवेन्यू हो चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, वहीं प्रॉफिट की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट भी देख सकते हैं। दिसंबर 2020 में 42 करोड़ की प्रॉफिट थी और जो दिसंबर 21 में 70 करोड़ तक हो चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो एक सालों में ही कंपनी ने अपनी रेवेन्यू को तकरीबन 80 टू 90% की ग्रोथ दी है, जो कि एक अच्छी बात है। आगे देखा जाए तो कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं फ्रेंड्स, 15,600 के करीब मार्केट कैप देखने को मिलता है और करंट प्राइस जो चल रहा है 560-70 के अराउंड चल रहा है। 52 वीक हाई देख सकते हैं, 800 का 52 वीक हाई है एंड 52 वीक लो देखा जाए तो 145 रुपीज़ का है। स्टॉक का पी की बात करें तो 60 टू 70 के अराउंड स्टॉक का पी भी मूव कर रहा है। एंड आर ओ सी देखा जाए तो 14% का आर ओ सी है, return on capital employed, R O E twelve point six point, twelve point six percent की है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो 13.1% की सेल्स ग्रोथ रही है एंड प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हैं तो 90% के अराउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिलती है इस कंपनी की। जी हाँ दोस्तों, तो वहीं कंपनी के ऊपर डेप्ट लगभग ना के बराबर है, 210 करोड़ का डेप्ट है। उसके अगेंस्ट में रिजर्व भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा मेंटेन रखा है 1004 करोड़ का। और वहीं एनुअली नेट प्रॉफिट देखा जाए तो 146 करोड़ की एनुअल नेट प्रॉफिट कंपनी को लास्ट ईयर हुई थी। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके अगेंस्ट और देखा जाए तो कंपनी का cash and cash equivalent maintain है तकरीबन 791 करोड़ का। एंड टोटल एसेट्स की बात की जाए तो 2119 रुपीज़ की 19 करोड़ की कंपनी के पास टोटल एसेट्स एट प्रेजेंट मौजूद है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी का फंडामेंटली एंड फाइनेंशियली दोनों ही चीज़ें अच्छी देखने को मिल रही है। आगे बात करेंगे कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पर एक नज़र डालेंगे तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या कहता है। प्रमोटर्स की होल्डिंग 40.11% की है। एफ आईज़ और डी आईज़ ने बहुत ही अच्छी हिस्सेदारी रखी है इस स्टॉक में। देख सकते हैं 20.38% की एफ आईज़ ने भी होल्ड रखी है एंड थर्टीन परसेंट, 13.27% की डी आईज़ ने भी होल्डिंग की है। पब्लिक के पास 24.68% की हिस्सेदारी पब्लिक के पास है एंड अदर्स की बात करें तो 1.56% की होल्डिंग है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो K P I T technologies limited एक फ्यूचर ओरिएंटेड कंपनी है जो कि एक अच्छे बिजनेस से जुड़ी हुई है। जी हाँ फ्रेंड्स, भविष्य में जितने भी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के प्लानिंग है आने वाले दस सालों में, तो उसमें kpit technologies को भी काफ़ी अच्छा स्कोप देखने को मिलता है, बिकॉज ये कंपनी एक सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड काम करने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो kpit technologies एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि भविष्य में बहुत ज़्यादा स्कोप देखने को मिलता है इस कंपनी में। इनके बिजनेस को देखिएगा आप ज़रूर इनके वेबसाइट पर, आप समझ जाएंगे कि कंपनी किस तरह से डिजिटली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ जुड़कर ये कंपनी जितने भी व्हीकल मैन्युफैक्चरर हैं इनके साथ कंपनियां कॉमर्शियल व्हीकल हो चाहे पैसेंजर व्हीकल हो, इस दोनों ही सेगमेंट में कंपनी की पकड़ एक अच्छी है और धीरे-धीरे इस सेगमेंट में इंडिया में भी इसका काफ़ी स्कोप होना अभी बाकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो इस कंपनी को आप टारगेट करके चल सकते हैं और फिलहाल में स्मॉल कैप कंपनी है तो आपको दस हज़ार तक का इन्वेस्टमेंट आप करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के हिसाब से। जी हाँ फ्रेंड्स, एटलीस्ट टेन ईयर्स तो आपका तक की आप होल्डिंग इस कंपनी में करके ही चलिए, आपको एक multibagger रिटर्न ये कंपनी जरूर दे सकती है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपके लिए ज़रूर इन्फॉर्मेटिव हो। तो ऐसे स्मॉल कैप को आप अपने रडार पर जरूर रखिए। एटलीस्ट टेन थाउजेंड का निवेश इस कंपनी में आप अभी से करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। जी हाँ फ्रेंड्स, लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी ख़राब नहीं है। कंपनी को अभी बहुत ग्रोथ करना बाकी है और इंडिया जैसे कंट्री में भविष्य में इलेक्ट्रिक व्हीकल या फिर पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में और कई सारे डेवलपमेंट होने बाकी हैं। तो इन कंपनियों का जो मेन बिजनेस रोल है, ये कंपनियों को ही इनका कॉन्ट्रैक्ट मिलना तय है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ये कंपनियां काम करती है, जो कि व्हीकल्स में व्हीकल कंपनियों के साथ जुड़ के एक सॉफ्टवेयर इंटीग्रेटेड पार्टनर के बतौर कंपनियां काम कर रही हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की ये वीडियो जरूर आपको पसंद आई हो। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ Stock Market Hindi में इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड बेल आइकन पर हिट करना न भूलें।